हेलो क्लास फोर्थ हम लोग chapter-3 की स्टोरी पढ़ रहे थे ओमरी सर्च फॉर फूल्स ठीक है it is American folk tale and जो कि बहुत ही लंबी स्टोरी थी, ठीक है। सो, एक बार मैं चाहती हूँ कि आपको ये पूरी स्टोरी एक साथ रिवाइज़ करा दूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो चलो एक बार हम लोग रिवाइज़ करते हैं क्योंकि आज सैटरडे है तो सैटरडे को हम जो पिछला पढ़ रहे थे उसी को रिवीजन करते हैं। तो बच्चों ये स्टोरी है ओमरी की, ठीक है। ओमरी के पास क्या था? ओमरी हैड एन ऑक्स, ठीक है, जो कि बहुत ही हेल्दी एंड स्ट्रांग थी, जो कि दूसरों की नज़रों में खटकती रहती थी, ऐसा कि कब ये बेचे इसके कोई भी पार्ट्स और मैं इसको खा लूँ, ठीक है, क्योंकि वो उसका फ्लैश खाना चाहते थे। किसका? ऑक्स का। कौन लोग? जो उसके आस पड़ोस के नेबर्स थे, सो बैड पीपल, ओके। तो क्या हुआ कि एक दिन उनको मौका मिल गया, ओमरी घर से बाहर चला गया और ओमरी की वाइफ को उन्होंने समझा बुझा लिया। वो भी किस तरीके से, ऐसे बोला कि आपको पता है कि मैंने सपना देखा है कि आपके घर में एक बेबी बॉर्न हुआ है, न्यू बॉर्न बेबी बिल्कुल, और वो तभी आएगा और वो बड़ा होकर के बहुत ही समझदार बनेगा और पता है वो बच्चा बहुत रिच भी बनेगा, लेकिन हाँ आपको एक सेक्रीफाइस करना पड़ेगा इसके लिए। तो उसकी वाइफ ने बोला, Omri's wife said what, which type of sacrifice? तो उन फुलिश, जो फुलिश वुमेन थी उसने उसकी बात पर बिलीव कर दिया, क्योंकि उन बैड पीपल्स की बात पर, बैड पीपल की बात पर यकीन कर लिया कि, तो उसने पूछा कैसा सेक्रीफाइस, ओके, और उस सेक्रीफाइस उसने बोला, they replied shall we kill the ox while your husband is away. तो उसने बोला yes my husband will be please to know the reason. हाँ मेरे हस्बैंड खुश हो जाएंगे जब उन्हें ये रीज़न पता चलेगा, क्योंकि why the ox has been killed, क्यों ऑक्स को मार दिया, क्योंकि ही desires a son to, और उन्हें भी एक मतलब सन चाहिए, एक बेटा चाहिए। The young man were successful in foolish Omri wire, ठीक है, और वो सारे जो लोग थे वो सक्सेस हो गए उस बेवकूफ़ औरत पर, ठीक है। जब वो लौट कर आया ओमरी तो वो बहुत ही गुस्सा हुआ और उसने गुस्से में पूछा कि कहाँ है ऑक्स, तो उसने बोला उसको तो मार दिया। तो उसने पूरी स्टोरी सुनाई। तो वो घर से बहुत ही गुस्से में था और वो घर से निकल लिया कि जब तक मैं तुमसे भी बड़ा मूर्ख नहीं इस दुनिया में देख लेता हूँ तब तक तब मैं घर नहीं आऊँगा। तो वो निकल लिया और निकल कर वो बहुत थका हारा सा कहाँ एक ऐसी जगह पहुँचा जहाँ पर उसने सोचा कि अब यहीं आराम कर लेते हैं, बट वो एक रिच मैन का घर था उसके सामने, जो कि वहाँ की एक सर्वेंट आती है तो वो पूछती है, आप यहाँ क्यों आए और कहाँ से आए हो? तो उसने बोला, मैं दूसरे वर्ल्ड से आया हूँ, I am from other world. तो अदर वर्ल्ड जैसे ही बोला तो उसके, उसने जाकर उस सर्वेंट ने अपने मिस्ट्रेस को बताया कि कोई आदमी नीचे बैठा है जो कि बोल रहा है कि मैं अदर वर्ल्ड से आया हूँ। तो उसने बोला उसको ऊपर लेकर आओ। किसने? रिच लेडी ने। तो वो ऊपर गया तो उसके क्यों बुलाया था ऊपर? क्योंकि उसके पापा अदर वर्ल्ड चले गए। उसको लगा अदर वर्ल्ड कोई जगह का नाम है जहाँ उसके पापा चले गए। तो बस फिर क्या था, उसने बोला कि क्या आप मेरे पापा को जानते हो? मेरे पापा भी अदर वर्ल्ड में रहते हैं। तो उसने बोला हाँ हाँ वो तो लेकिन बहुत ही पुअर और बहुत ही ट्रबल में है, उनके पास ना खाने के लिए सामान है और ना पहनने के लिए कपड़े। तो अच्छा ऐसी बात है, बहुत ज़्यादा वो दुखी हुई ये बात जानकर। उसने अपने घर के पैसे और जो भी ड्रग्स वगैरह जो भी आ, पैसे थे, जवाहर थे, ज्वेलरी थी, वो सारा कुछ एक पोटली में करके उसको दे दिया और कहा कि मेरे पापा को बोलना कि उनकी बेटी ने दिया है। उनके पापा को बोलना उनकी बेटी ने दिया। तो बस इतना हुआ कि वो वहाँ से चला गया। तभी जैसे ही वो गया वैसे ही उस रिच लेडी के हस्बैंड आते हैं और उसने कहा अरे ये कितनी बड़ी मूर्ख है, अरे यार इसने तो दे दिया उसको सामान और वो भी इतना कीमती कीमती, अब मैं इसे वापस कैसे लाऊं, अगर मैं इसको डांटूंगा तो ये मुझसे बात ही नहीं करेगी और फिर मैं कैसे पता करूँगा कि वो आदमी कहाँ से आया है या कहाँ गया है। ठीक है, तो उसने बोला कि अरे तुमने अपने पापा के बारे में तो सोचा और मेरे पापा को तो कुछ भी नहीं भेजा, तो मैं अपने भी पापा को कुछ भेजना चाहता हूँ। ठीक है, तो उस लेडी ने बोला हाँ हाँ वो अभी तो यहाँ से हॉर्स से गया है, ओ सॉरी डोंकी पर बैठ कर गया है और ज़्यादा दूर नहीं गया होगा, आप उसको देख सकते हो। अब क्या था, वो तुरंत भागा भागा भागा, तब तक उसको पता तब तक वो उसने पीछे से आहट ली किसने, ओमरी ने। उसको लगा कि पीछे धूल बहुत उड़ रही है, इसका मतलब कोई आ रहा है। तो उसने गैलोप्स बहुत थी पीछे, तो उसने सोचा कि आ, चलो इनको भी मूर्ख बनाते हैं, तो बनाया मूर्ख, अपना डोंकी कहीं साइड में रख दिया और बोला कि वहाँ जो आदमी जा रहा है वो बहुत ही ख़तरनाक है, आप मत जाओ वहाँ पर वरना वो आपको चोट पहुँचा सकता है, आप मेरी बात मानो तो आप कोकोनट ट्री पर चढ़ जाओ और मैं भी छिप जाता हूँ। तो वो भी छिप गया वापस वहाँ पर, ठीक है। और वो जो रिच लेडी का हस्बैंड था वो भी कोकोनट ट्री पे चढ़ गया। तभी एक जो हॉर्स लेकर आया था, ठीक है, डोंकी से तो पकड़ा जाता, तो वो हॉर्स से आया था। तो उस हॉर्स का जो मालिक था वो आ गया कि मतलब।
और जैसे ही वो छिप गया था, छिप गया था तो हॉर्स का मालिक ने बोला कि यहाँ से कोई अभी डोंकी लेकर गया है क्या? तो उसने कहा कि हाँ, वो कैसे जवाब देता जब कोई जवाब नहीं मिला तो उसने देखा उसके यहाँ पैसे थे तो वो भी कोकोनट ट्री पे चढ़ गया। ठीक है, जब दोनों ही लोग कोकोनट ट्री पे चढ़ गए तो नीचे जो ओमरी था उसने उसका हॉर्स लिया और रिच रिच मैन जो और भी कॉइन्स लेकर आया था अपने पापा को देने के लिए, ऐसा कह के अपनी वाइफ को आया था, वो लिए और चलता बना। फिर उसने अपने घर पर जाके बोला कि अरे देखो ना, मैं तो एक मूर्ख देखने गया था तुम्हारी तरह, वहाँ तो बहुत सारे मूर्ख थे पूरी दुनिया में। तो अब वो बेचारा जो परेशान सा व्यक्ति, वो कौन, रिच लेडी का हस्बैंड, वो रिच मैन, वो सोचा कि मैं क्या कहूँगा अपनी वाइफ को कि मैं तो उसको पकड़ने गया था, हाँ, लेकिन मैं अपनी वाइफ को क्या कहूँगा। तो उसने बोला जाके अपनी वाइफ को कि मैं उस आदमी से मिला था और मैंने उसको कप कॉइन्स दे दिए ताकि वो मेरे भी पापा को दे दे। ठीक है, ऐसे पूरी स्टोरी ख़त्म होती है। Good bye all of you and thanks for watching this video. और हाँ हाँ वन मोर थिंग, आपको होमवर्क करना है बच्चों। होमवर्क में क्या करना है कि आज पेज नंबर 31 और 32 से जो भी आपने हार्ड वर्ड्स नहीं किए हैं वो उनमें से कोई छः हार्ड वर्ड्स फाइंड आउट करके लिखने हैं और in front of both side and very neat and clean. Okay, और मुझे सेंड कर देना है। Good bye and take care all of you.